Hey guys, welcome back to OptinInfluencers। आज एक इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल मैं आप लोगों के लिए रिक्वेस्ट पर लेकर आया हूँ। इसमें मैं आप लोगों को क्लियरली बताऊंगा कि आप कैसे binance में स्टेक करा सकते हो अपने coins for long term purpose. जिन लोगों को भी कॉइन्स लेने होते हैं वो अपना staking में स्टेक करा सकते हैं। binance staking ऑप्शंस देता है, कॉइन डी भी देता है, बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं। बट ये ट्यूटोरियल binance के लिए है क्योंकि वहाँ पर जनरली जो ग्लोबली माना जाता है और बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेड है, बहुत ज़्यादा लोग उस पर विश्वास करते हैं, तो इसलिए मैं binance का ट्यूटोरियल आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड अब डायरेक्टली चलते हैं हम इस, इस ट्यूटोरियल के अंदर। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के ऐप स्टोर या फिर प्ले स्टोर जो भी आप यूज़ करते हो, एंड्रॉयड यूज़ करते हो तो प्ले स्टोर खोलना और आईओएस यूज़ करते हो तो आप ऐप स्टोर यूज़ करना। फिर वहाँ पे आपको जाना है binance में। I hope कि आप लोगों को binance के बारे में पता ही होगा कैसे इंस्टॉल करना है कैसे नहीं। binance ऐप आपके पास पड़ी ही होगी, इसकी ऐप अगर पड़ी है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पड़ी तो इंस्टॉल कर लीजिए। जब तक ये ऐप इंस्टॉल होती है फ़ोन में तब तक मैं आपको डेस्कटॉप पर लेकर बता देता हूँ कि आखिर staking कितनी तरह के से, तरीके से हो सकती हैं और कौन सी staking आपके ड्यूरेशन के हिसाब से सही होगी। मैं आ गया हूँ binance के staking पेज पर। यहाँ पर मैंने लॉगिन नहीं किया हुआ, जैसे आप देख सकते हो। दो तरह की staking आपको दिखेंगी, एक होती है लॉक्ड staking, एक होती है डीफाई staking. ठीक, पहले हम लोग बात करेंगे लॉक्ड staking के बारे में। लॉक्ड staking का मतलब ये है, जाहिर सी बात है आप कुछ दिनों के हिसाब से अपने कॉइन्स को इनके पास जमा कर दोगे। जमा करने के बाद आपको लॉक staking यानी आपको कुछ रिटर्न्स मिलता है और वो रिटर्न दिया होता है estimated annual profit per year, या फिर आप कह सकते हो एपीवाई जिसको लोग कहते हैं। तो एपीवाई जो है वो एक साल के हिसाब से दिया जाता है, यानी 24.5%। मानी अगर मैं आपको बोलूं कि सैंड टोकन आपके पास हज़ार हैं और हज़ार सैंड टोकन आप इनके binance पर स्टेक कराते हो फॉर फॉर अ ईयर। यहाँ पर एस्टिमेटेड एपीवाई एक साल के लिए बोला है, ना कि 90 दिन, 10 दिन या 60 दिन। उसके लिए आपको डिवाइड करना होगा इसे, ठीक। अगर मान लीजिए आप ये एक पूरे एक साल के लिए करा देते हो, बार बार लॉक्ड staking ऑटो रिन्यू करा करा के, बार बार स्टेक करा करा के पूरा एक साल तक ले जाते हो स्टेक, तो 24% आपको यहाँ पर सैंड टोकन्स बढ़ के मिलेंगे। यानी हज़ार टोकन्स आपने जमा किए थे और आपको टोकन्स मिलेंगे एक साल के बाद बारह सौ पैंतालीस टोकन्स टोटल मिलेंगे, ठीक। इसी तरह से आप इनमें बीटीसी को डालते हो तो 18% की परसेंटेज की staking है और एयर ड्रॉप के भी चांसेस है, देखिए यहाँ पर दिया हुआ है। अकाला पे 21% का यहाँ पर staking है और ये 21% का चला, ये एपीवाई है। अब आपको अगर स्टेक कराना है तो आप यहाँ से ड्यूरेशन सेट करोगे 30, 60, 90 और देखिए यहाँ पर कहीं पे आ रहा है सोल्ड आउट। सोल्ड आउट यानी कि अब जगह खाली नहीं है, staking हो चुकी है। और आप 60 पे चेक करोगे तो स्टेक नाउ का ऑप्शन आ रहा है, आप स्टेक कर सकते हो स्टेक नाउ पे क्लिक करके। तो ये हमारा हो गया लॉक्ड staking, ठीक।
लॉक्ड staking में यही होता है। और क्या इसका क्या मतलब होता है कि आपके पास लॉक्ड staking अगर आपने तोड़ना चाहा पहले, मान लीजिए आपके पास लॉक्ड staking है और आप चाहते हो कि नहीं भैया अब हमें ज़रूरत पड़ रही है, हमें ये कॉइन्स वापस चाहिए जो हमने लॉक करा के रखे इतने दिनों के लिए, तो आप क्या करोगे, आप अपने लॉक्ड staking को तोड़ोगे तो इंटरेस्ट जो है वो आपको डेली बेसिस पे मिलता है। तो जितना भी इंटरेस्ट आपका बना होगा, मान लीजिए कि एक साल के एकदम अंत पे तीन सौ पैंसठ दिन होते, तीन सौ चौंसठवें दिन पे आप ये डिसाइड करते हो कि मैं अपने सैंड टोकन जो हज़ार थे उनको निकाल दूंगा, उन्हें नहीं रखना है मुझे। तो निकालने का मतलब ये है कि आपका जितना एपीवाई बना होगा ना वो वापस ले लिया जाएगा आपसे, ठीक। जैसे 10 दिन के हिसाब से 24.5% एपीवाई मिलेगा तो 10 दिन का कितना हुआ वो डिवाइड करके देख लेना, तो यानी 365 से आपको इस परसेंटेज को डिवाइड करना है तो उतना एक दिन का आपको कॉइन मिलेंगे। ये होता है staking का मतलब। अगर आप सैंड को पहले निकालोगे दो सौ तीन सौ चौंसठवें दिन तो आपके 24% टोकन हट भी जाएंगे, ये मतलब होता है। यानी आपका जितना इंटरेस्ट बना था उतना ही इंटरेस्ट आपको कट के वापस दिया जाएगा अगर आप टाइम से पहले निकालना चाहते हो। ये खराबी होती है लॉक्ड staking में, ठीक। लॉक्ड staking ये होती है। और अगर मैं आपको फ्लेक्सिबल staking बताऊं तो फ्लेक्सिबल staking में होता है कि आप जब चाहो अपना कॉइन को स्टेक कराओ, जब चाहो अपने कॉइन को बाहर निकाल लो, और चाहे जितना भी आपका बना होगा उतना आपको मिल भी जाएगा। तो जो फ्लेक्सिबल staking होती है जाहिर सी बात है हर कोई कर सकता है और सबसे आसान पड़ती है। लेकिन फ्लेक्सिबल फ्लेक्सिबल staking में ये होता है कि आपको फ्लेक्सिबल staking में सबसे कम एपीवाई मिलता है। अब चलते हैं हम लोग डायरेक्टली अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और binance जैसे कि इंस्टॉल हो गया उसे ओपन करेंगे हम लोग, और जल्दी से मैं इसे लॉगिन कर लेता हूँ। अब जैसे कि आप देख सकते हो मैंने binance ऐप में लॉगिन कर लिया है। binance लाइट ऐप है तो मैं इसे जाके चेंज करूंगा, binance प्रो में कर लूँगा ताकि मुझे सारे ऑप्शंस दिखाई दें। अब जैसे कि आप देख सकते हो binance की प्रो ऐप मेरे सामने यहाँ पे प्राइसेस दिखा रहा है। अब आपको मार्केट्स दिखता है, नीचे ट्रेड दिखता है और फ्यूचर्स दिखता है, और यहीं साइड में आपको ऑप्शन दिखता है वॉलेट्स का। अब ये है आपका वॉलेट। अब वॉलेट के ही स्क्रीन पे आप देखोगे नीचे आने पर आपको एक ऑप्शन दिखता है M futures, coin M futures के नीचे अर्न का। अर्न के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको सब्सक्राइब टू अर्न दिखेगा और यहाँ पे सारे होल्डिंग्स दिखते हैं जितने कॉइन मैंने प्रीवियस पास्ट में करा के रखे थे। तो सब्सक्राइब टू अर्न पे क्लिक करूंगा। फिलहाल मेरे पास कोई कॉइन अभी पड़ा नहीं है, शायद यूएसडीटी पड़े होंगे तो उसको करके ही दिखा देता हूँ। आप देखिए यहाँ पर ड्यूरेशन के मामले में पहले तो आपको कॉइन दिखाता है इस इस पार्ट पे, और फिर आपको दिखाता है एस्टिमेटेड एपीवाई किस में मिल रहा है, और साइड में दिखाता है ड्यूरेशन। ड्यूरेशन का मतलब होता है फ्लेक्सिबल या फिर लॉक्ड। तो जिनमें डेज दिखाता है वो मतलब कि लॉक्ड मांग रहा है, फ्लेक्सिबल वाले में डेज नहीं दिखाता क्योंकि आप कभी भी निकाल सकते हो, कभी भी अपने कॉइन को स्टेक करा सकते हो। तो मान लीजिए मेरे पास अभी यूएसडीटी पड़ा है, मैं यहाँ पर सर्च करूंगा यूएसडीटी और देखता हूँ मुझे कौन से ऑप्शन मिलते हैं। यूएसडीटी में मुझे ऑप्शन सिर्फ एक मिल रहा है, वो है फ्लेक्सिबल, यानी सात परसेंट का एक साल के हिसाब से, यानी तीन सौ पैंसठ से अगर मैं डिवाइड कर दूँ तो एक दिन का उतना मिलेगा। तो अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो मैंने मैक्सिमम सेलेक्ट किया है, जितने भी यूएसडीटी पड़े हैं सेवेंटी एट मान लीजिए पड़े हुए हैं मेरे पास। तो मैं यहाँ पर एस्टिमेटेड इंटरेस्ट मुझे दिखाने लगा। सब्सक्रिप्शन डेट, डेट जो मेरी है वो दो हज़ार बाईस दो चार है, यानी दो फरवरी आपको दिख रहा है, सॉरी चार फरवरी वैल्यू डेट जो है कि मेरी पाँच से स्टार्ट होगी, जुड़ना मेरा इंटरेस्ट पाँच से स्टार्ट होगा। इंटरेस्ट डिस्ट्रीब्यूशन डेट जो होगा वो छः से स्टार्ट होगा। अब एस्टिमेटेड इंटरेस्ट मुझे कितना मिलेगा, आप देखो पॉइंट जीरो वन USDT एक दिन में मुझे मिलेंगे। अब सोचो ये तो मेरे पास सिर्फ 78 है, अगर आपके पास हज़ार USDT हो तो आपको थोड़ा बहुत अमाउंट सही ठीक ठाक मिल जाता है, और आपके पास दस हज़ार USDT हो तो और अच्छी बात है। तो बैंक से तो काफ़ी अच्छा रेट आपको दे देते हैं। अब आपको I have agreed to करना है और उसके बाद कन्फर्म पे क्लिक करना है। जब आप कन्फर्म पे करोगे तो आपका सब्सक्रिप्शन जो है वो सक्सेसफुल हो गया है। अब आपको एक ऑप्शन यहाँ पे छोटा दिख रहा होगा, वो है ऑटो सब्सक्राइब। ऑटो सब्सक्राइब का मतलब ये है आपके जो रिटर्न्स हैं, जो भी आपको बढ़ के मिल रहा है वो ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएं इसी में वापस। मतलब 78 USDT आपने लगाए थे, स्टेक करे थे और 78.1 हो जाते हैं, तो 0.1 जो है वो फिर से 78.1 फिर से स्टेक कर दे हर दिन। तो ये अपने आप कर देगा अगर आप ऑटो सब्सक्राइब पे क्लिक करोगे, जो कि मैं रेगुलरली करता हूँ। गो टू सेविंग्स पे जाओगे, अब आप देखोगे कि यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें दिखा रहा है कि आप कितने सारे कर सकते हो। अगर आप वापस आओगे फिर से वॉलेट में, वॉलेट में वापस आके आप अर्न में जाओगे तो आप देखोगे आपके यहाँ पर बहुत सारे कॉइन दिखा रहा है, बट नीचे आपको USDT दिखा रहा है। USDT की ये staking है मेरी और यहाँ पर सात परसेंट का APY दिखा रहा है और सारी डिटेल है। यहीं पर आपको USDT दिख जाते हैं। ऐसे करके ऐसे मैंने बहुत पहले एवैक्स करा रखा था, डॉट करा रखा था, मैटिक और सोल ये सब करा के रखे थे, तो इनके जो इंटरेस्ट है वो यहीं पर लगे हुए हैं बहुत दिनों से। तो ये चीज़ है। तो यहाँ पे आपको सारे कॉइन दिखाएगा। अब अगर आप देखोगे ऑल होल्डिंग्स में जाके आप फ्लेक्सिबल सेविंग देखोगे, मेरे पास फ्लेक्सिबल के कौन कौन से हैं तो ये नहीं दिखा रहा है, मेरे पास फ्लेक्सिबल ही है सब कुछ। ये देखिए सारे फ्लेक्सिबल हैं। अब मान लीजिए मैं देखूँ कि यहाँ पर लॉक्ड staking वाले कौन से हैं, लॉक्ड staking सेलेक्ट करता हूँ और देखता हूँ लॉक्ड कौन से हैं। मेरे पास कोई भी लॉक्ड नहीं है। अब मैं आपको लॉक्ड भी करके दिखाता हूँ लॉक्ड कैसे करा जाता है। पहले हमें लॉक्ड करने के लिए अपने USDT को वापस से अनस्टेक कराना होगा, तो मैं नीचे अर्न के नीचे आऊँगा, USDT पे क्लिक करूँगा, यहाँ रिडीम के बटन पे क्लिक करूँगा और यहाँ मैक्स सेलेक्ट करूँगा। फास्ट रिडम्पशन का मतलब ये होता है कि आज ही जितना भी हमारा बना हुआ है सब निकल जाए, आज का इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। स्टैंडर्ड रिडम्पशन में आपको पाँच तारीख को आपके वापस होंगे, यानी एक दो दिन जनरली बढ़ के मिलता है, बट थोड़ा बहुत रिटर्न भी उसमें ज्वाइन हो जाते हैं आज के। लेकिन आपको आपको जल्द ज़रूरत है तो आप मैक्स सेलेक्ट करो, I have agreed करो, कंफर्म रिडम्पशन कर दो, आपके सारे कॉइन जो हैं वो आपको मिल जाएंगे। ठीक, कॉइन होगा यहाँ पे, जैसे BNB की लॉक्ड staking चल रही है तो मैं तीस दिन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ, नब्बे दिन भी सेलेक्ट कर सकता हूँ, यहाँ पर बहुत सारे जो हैं सेलेक्ट कर सकता हूँ डेज। तो मुझे यहाँ पर मैक्सिमम सेलेक्ट करना होगा, नीचे आऊँगा तो स्टेक डेट दिखाएगा, वैल्यू डेट दिखाएगा, इंटरेस्ट पीरियड एक दिन हुआ होगा, जितना भी हुआ होगा उस दिन दिखाएगा, और एस्टिमेटेड APY दिखा रहा है, और एस्टिमेटेड इंटरेस्ट पर डे कितना मिलेगा। अगर मैं I have agreed पे करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करके कंफर्म कर सकता हूँ। ठीक, तो इस तरह से हो जाएगा। फिलहाल BNB मेरे पास है नहीं, पर जब लॉक्ड हो जाएगा तो लॉक की भी वही प्रक्रिया है जो उसमें थी। अब इसमें एक और ऑप्शन आता है जो कि है हाई यील्ड वाला। हाई यील्ड में आपको ज़्यादा मिलते हैं रिटर्न्स।
पर ज़्यादा रिटर्न्स का मतलब ये है ज़्यादा रिस्क भी आता है। लॉक डीफाई staking में आपको मिलते हैं रिटर्न, वो भी फ्लेक्सिबल होते हैं, पर वो ज़्यादा मज़ेदार नहीं, पर सबसे ज़्यादा आपको ये देते हैं। इसमें क्या होता है, आपको दो कॉइन जो है सबमिट कराने पड़ते हैं, एक फ्रंट और BUSD, दोनों को ही आपको जमा करना होगा। फ्रंट भी कर सकते हो, BUSD भी कर सकते हो, और आपको पेयर में जो है लिक्विडिटी प्रोवाइड करानी होती है बेसिकली, ठीक। आप यहाँ पर मैक्स सेलेक्ट कर सकते हो, आपको दोनों कॉइन लेने होंगे और वहाँ से आपको रिवॉर्ड्स मिलेंगे तीस परसेंट APY के हिसाब से, और लॉक्ड staking होती है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि staking कैसे करानी होती है BNB के अंदर, binance के अंदर। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.